तो आज की इस video को मैं दो भाग से डिवाइड किया है। एक भाग में हम जानेंगे स्केच, drawing और painting के बारे में, और दूसरे भाग में हम जानेंगे एलिमेंट्स ऑफ आर्ट के दो प्रकार की चीज़ के बारे में, जैसे कि line एंड form, उसके साथ साथ light के बारे में जानेंगे। तो अभी हम देखते हैं पहले स्केच क्या है। स्केच एक रफली डायग्राम है हमारे painting की या हमारे आर्ट वर्क के, जिसके अंदर हमें ज़्यादा कुछ दिखाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हम line के जरिए हम प्लान करेंगे हमारे painting की या हमारे आर्ट वर्क की, सिर्फ प्लान या एक रफली डायग्राम भी ऐसे भी कह सकते हैं हम। तो उसके बाद है drawing. Drawing के अंदर हर चीज़ हम दिखाएंगे, जैसे कि एनाटॉमी की ध्यान देना पड़ेगा, प्रोस्पेक्टिव, शेडिंग, हर चीज़। लेकिन उसके अंदर थोड़ा रूल है, जैसे कि हम दो कलर यूज करते हैं, एक बेस कलर, एक है drawing करने की कलर। जैसे कि एक बेस कलर मतलब एक पेपर मैंने यूज किया या एक कैनवास किया, एक दीवार पे किया, तो एक बेस कलर है और उसके ऊपर ड्रॉ किया मैंने पेंसिल से या क्रेयॉन से या एक्रिलिक से, कुछ प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक कलर से ही ड्रॉ करेंगे, एक बेस कलर, एक ड्रॉ करने के कलर, तो उससे कहेंगे drawing. उसके बाद है painting. Painting में हर चीज़ दिखाएंगे कलर के जरिए। कलर एक इम्पोर्टेंट पार्ट है painting के अंदर। यदि painting में कलर नहीं रहेगा तो फिर वो painting नहीं कहलाएगा, वो एक drawing कहलाएगा। एक सवाल आ सकता है कि क्या drawing और इलस्ट्रेशन सेम है? एक्चुअली इलस्ट्रेशन drawing सेम नहीं है। इलस्ट्रेशन स्टोरी के बिना अधूरा है, लेकिन drawing अपने आप ही सब कुछ बता सकता है। इमोशन उसके अंदर है, उसके अंदर सब कुछ है, तो इसलिए drawing इलस्ट्रेशन अलग है। तो अभी हम देखेंगे second part line and form के बारे में जानेंगे। तो line बहुत प्रकार की है, जैसे कि पिछले बार video में मैंने बताया था, straight line, curve line, diagonal line, horizontal line, vertical line, इस तरह बहुत प्रकार की line है। एक line की लेंथ होता है, जब line वापस में मिल जाएंगे, जब बहुत सारे line वापस में मिल जाएंगे, उनमें से क्रिएट होगा shape. Shape की एक ऊंचाई होता है और उसके साथ चौड़ाई होता है, वो टू डी होता है। और उसके बाद है form, जब ऊंचाई और चौड़ाई के साथ गहराई मिल जाता है उससे कहेंगे form, मतलब हाइट, विड्थ और डेप्थ मिल जाएंगे तो उससे कहेंगे form, यानी थ्री डी form. तो यहाँ पर देख सकते हैं form एक थ्री डी सब्जेक्ट है और shape एक टू डी सब्जेक्ट है। तो अभी हम देखेंगे form के बारे में। form को दो भाग से डिवाइड किया गया है, एक है ऑर्गेनिक form और एक है ज्योमेट्रिकल form. ऑर्गेनिक form के यूज करके हम ज़्यादातर लैंडस्केप और स्टोन्स, हिल, ये सारे चीज़ बनाएंगे। लेकिन एनाटॉमी या ह्यूमन के बॉडी प्रोपोर्शन या बर्ड या जित-, जितने ही जूलॉजिकल चीज़ है उससे हम ज्योमेट्रिकल form में यूज करके सीखेंगे, क्योंकि यदि हम ज्योमेट्रिकल form में यूज करते हैं तो हमको एक इजी फार्मूला मिल जाएगा उसे बनाने के लिए। तो ज्योमेट्रिकल form को यदि हम देखेंगे, ज़्यादातर हर चीज़ को हम बना सकते हैं तीनों ही चीज़ से, जैसे कि सर्कल, क्यूब और एक सिलेंडर के जरिए हम बना सकते हैं। उस चीज़ को बाद में सीखेंगे। तो पहले हम ये जानते हैं कि light and shade के बारे में।
shadow के आकार डिपेंड करता है light की ब्राइटनेस और आकार और डिस्टेंस के ऊपर। शायद इस चीज़ को आपने डेली लाइफ में नोटिस किया होगा। अभी हम इसको थोड़ा एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। यहाँ पर मैंने एक सर्कल लिया, थ्री डी सर्कल, जिसके ऊपर मैंने एक light सोर्स डाला। यदि आप यहाँ पर देखोगे light स्ट्रेट जा रहा है, मतलब यदि मैं light सोर्स से एकदम सीधा खींचूँ ऊपर से एक line और नीचे से एक line, तो फिर मुझे यहाँ पर shadow की आकार मुझे मिल जाएगा। और यहाँ पर और एक चीज़ भी आप देख सकते हो, मुझे सर्कल के ऊपर दो प्रकार की चीज़ मिल गया है, एक light वाला साइड और एक डार्क वाला साइड। तो डार्क वाला साइड को हम shadow कहते हैं। यदि shadow साइड में हम देखेंगे, shadow एक सर्कल के ऊपर है, उसे कहते हैं कोर shadow, और एक shadow ग्राउंड में पड़ी है, उसे कहते हैं कास्ट shadow. यदि कोर shadow के पास आप देखोगे नीचे, यहाँ पर एक हल्का मिडिल टोन की एक shadow है, तो उससे कहते हैं रिफ्लेक्टेड light. वो चेंज होता है जब आपकी ग्राउंड चेंज होता है। यदि ग्राउंड डिस्टेंस में रहेगा रिफ्लेक्टेड light भी कम हो जाएगा। यदि ग्राउंड की कलर भी चेंज होगा तो रिफ्लेक्टेड light की कलर भी चेंज हो जाएगा। इस रिफ्लेक्टेड light डिपेंड करता है ग्राउंड की कलर के ऊपर। यदि हम ग्राउंड को हम ब्लैक कर देते हैं तो रिफ्लेक्टेड light हल्का हो जाएगा। यदि ग्राउंड को हम व्हाइट कर देते हैं तो फिर रिफ्लेक्टेड light व्हाइट हो जाएगा। जिस कलर में हम ग्राउंड को प्रिपेयर करेंगे उसी कलर में हमें रिफ्लेक्टेड light मिल जाएगा। कास्ट shadow में जो ग्राउंड में पड़ी है, इधर भी तीन प्रकार के टोन हमें मिल रहा है। एक जो ऑब्जेक्ट के पास है उससे कहते हैं डार्क टोन, और जो मिडिल में है उससे कहते हैं मिडिल टोन, जो लास्ट में ये है वो हल्का shadow है उसे कहते हैं light टोन। और अभी आते हैं light वाला साइड। Light वाला साइड में आप देखोगे जहाँ पर light डायरेक्टली टच हुआ है उससे कहते हैं सेंटर ऑफ light, वो कभी भी चेंज नहीं होता है। और जहाँ पर रिफ्लेक्ट हुआ है, मतलब ये जो व्हाइट वाला पार्ट है उससे कहते हैं हाईलाइट। हाईलाइट चेंज होता है, व्यूअर जिस दिशा से देखेगा हाईलाइट उससे उस दिशा से दिखेगा। तो इस प्रकार light हर ऑब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है और उसके shadow क्रिएट करती है। Light जितनी सॉफ्ट होगा आपकी shadow भी उतनी सॉफ्ट होगा। तो नेक्स्ट video में हम स्टील लाइफ के साथ ही इस चीज़ को समझेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।